पके हुए केले फिरीज में क्यों खराब हो जाता है? चलिए इसके पीछे का कारण जानते हैं केला अधिकतर गरम प्रदेशों का फल है इसलिए ये उपासन जलवायू में ही ठीक रहता है केले कम ताप मान के सहन नहीं कर पाता है इस पर अधिक ठंडग या बर्प अधिका बुरा प्रभाप पड़ता है इसलिए जब हम पके हुए केलो को फिरीज में रखते हैं तो उन पर ऑक्सिडेज नामक एंजाइम क्रिया करने लगता है और उन्हें काले रंग के साथ क्लिपली बासा बना देता है परिणाम सुरूप फिरीज के पके केले जल्दी खराब हो जाते हैं इसलिए फिरीज में पके केले नहीं रखना चाहिए हाँ यदि आप रखना ही चाहते हैं तो अपने फिरीज में कच्चे केले रख सकते हैं लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि जैसे ही कच्चे केले पकने लगे तो उन्हें वहाँ से निकाल लेना चाहिए अन्यथा खराब होने लगेगा इसलिए फ्रीज में पके केले अधिक ठंडक और अक्सिडेज एंजाइम की क्रिया के कारण खराब हो जाते हैं अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना और आप कहां से वीडियो देख रहे हो कॉमेंट में जरूर बताना ऐसे ही मज़ेदाब फैक्ट्स जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना थेंक्स पर वाचिंग